Dumka के मधुबन में राज्य सरकार की ओर से किसान समागम का आयोजन किया गया। इस समागम में Jharkhand के मुख्यमंत्री Raghubar Das ने किसानों को बड़ा तोहफा दिया। सीएम ने इस दौरान दो करोड़ साठ लाख रुपए की योजनाओं का ऑनलाइन शिलान्यास और उद्घाटन किया। साथ ही मुख्यमंत्री Raghubar Das ने कृषि और समाज के विकास के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य करने वालों को भी सम्मानित किया।
तो सारी योजनाओं को के बारे में जानकारी रखते हुए, समाज को जागरूक करते हुए सरकार की योजनाओं उन तक पहुंचाने वाली श्रीमती बेबी देवी को भी मुख्यमंत्री विवेकाधीन से कई
समागम के दौरान मुख्यमंत्री Raghubar Das ने कहा कि युवा नौकरी मांगने वाले नहीं, बल्कि नौकरी देने वाले बने। साथ ही उन्होंने किसानों से संपर्क करने के लिए सरकार की ओर से 28 लाख किसानों को निःशुल्क मोबाइल देने की भी घोषणा की।
इसलिए सरकार ने तय किया कि 2020 तक 28 लाख किसान को हम मोबाइल फोन फ्री देंगे, निःशुल्क देंगे, जो 2019 से बटना शुरू हो जाएगा।
आपको बता दें कि साल 2019 में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री Raghubar Das किसानों को अपने पाले में करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाह रहे हैं, खासकर संथाल परगना के क्षेत्र में तो और भी नहीं। Punjab Kesari टीवी के लिए Dumka से वीरेंद्र कुमार झा की रिपोर्ट।